बाबुलाल गौर की जगए पर मद्धु प्रदेश के पहली बार मुख्यमंद्री बने थे 61 वर्षे शिवराज सिंग चौहान का जन्म 5 मार्ट 1969 को सिहौर जिले के जयत गाव में हुआ था शिवराज के पिता का नाम प्रेम सिंग चौहान और माता का नाम सुन्दर बाई है उनके पिता के सांथ है शिवराज सिंग चौहान किरार राजपूच समुदाय से संबंद रखते हैं उन्होंने शिक्षा चौथी तक की पढ़ाई गाव में ही पूरी की इसके बाद आगे की पढ़ाई के लिए भुपाल आ गए यहां उन्होंने मौडल हायर सेकेंडरी स्कूल में धाखिला लिया यही पढ़ाई करते हुए शिवराज सिंग चौहान साल 1975 में चातर संग के अध्यक्ष चुने गए उच्चतर सिक्षा के लिए शिवराज ने भुपाल के बरकतुला विश्वद्याले में प्रवेश लिया और दर्शन शास्त्र में परासना तक की पढ़ाई की शिवराज बरकतुला विश्वद्याले के गोल्ड मेडलिस्ट भी रह चुके हैं आपको बता दें कि शिवराज सिंग चौहान मेडलिस्ट के सबसे ज्यादा समय तक मुख्यमंत्री रहने का रिकॉर्ड भी अपने नाम कर चुके हैं एक किसान का बेटा होने की पहचान लिए शिवराज सिंग चौहान ने कॉंग्रस सरकार में आपात काल का विरोध किया इस दौरान वो साल 1976 और 77 में भी जेल गए शिवराज सिंग चौहान जब महज 13 साल के थे तब साल 1972 में वो राष्ट्रीय स्वयम सेवक संग से जुड़ गए थे इसके बाद वे समय समय पर जन सामाने के मुद्दों को उठाते रहे ABVP से जुड़े और फिर पहली बार विध्वान सभाता चुनाव लड़ा शिवराज सिंग चौहान साल 1977-1978 में अखिल भारतिय विध्यार्ती परिशत के संगठन मंत्री बने साल 1978 से 1980 तक मध्यप्रदेश में ABVP के संयूक्त मंत्री रहे और 1980 से 1982 तक अखिल भारतिय विध्यार्ती परिशत के प्रदेश महा सचव रहे और 1982-83 में परिशत की राष्ट्री कारिकारणी की सदस्य चुने गए जाल 1984-1985 में शिवराज सिंग चौहान को मध्यप्रदेश में भारतिय जनता युवा मोर्चा का संयूक्त सचव और वर्ष 1985 में महा सचव बनाया गया इस पद पर वे 1988 तक बने रहे जबकी साल 1988 में भारतिय जनता युवा मोर्चा का प्रदेश अध्यक्ष बना दिया गया इस पद पर वे 1991 तक बने रहे वर्ष 1990 के विधान सभा चुनाव के दोरान पहली बार शिवराज ने बुधनी विधान सभा शेत्र से चुनाव लडा और विधायक बने